अब आप अपनी आँखें हलके से बंद कर लें लंबी कहरी सांस भरते हुए धीरे से छोड़े लंबी कहरी सांस भरकर धीरे से छोड़ते हुए शरीर को आरामदायक अवस्था में जाने दे अब आप अपने मन में दोहराए इस क्रिया से मैं आराम महसूस करूँगा मेरी चिंता कम होगी मैं तनाव मुक्त महसूस करूँगा लंबी गहरी सांस भरकर धीरे से छोड़ते हुए अब आप अपना ध्यान नमबर एक माथे और सिर की मास पेशियों पर केंद्रित करें अगर आपका माथा और सिर भारी है मास पेशियों में तनाव है इस बार को धीरे धीरे बिस्तर पर डाल दें तनाव और भार को धीरे धीरे पानी की तरह बाहर पहता हुआ महसूस करें माथे से छुरियों को मिटने दें यह मास पेशियां हलकी और धीली हो रहे हैं जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं रिलाक्सेशन और हलकापन इन मास पेशियों में फैल रहा हैं सांस छोड़ते हुए सारा दर्द चिंता और तनाव बाहर निकल रहा हैं अब आप माथे और सिर में हलका मैसूस कर रहे हैं रिलाक्स्ट मैसूस कर रहे हैं नमबर दो चहरे की मास पेशियों पर केंद्रित करें जिसमें हैं आपकी आँखें नाक गाल होंट जुबान और चबड़े अगर आपके चहरे में तनाव है तो इस तनाव को धीरे धीरे पानी की तरहां बाहर पहता हुआ महसूस करें चहरे की मास पेशियों हलकी और धीली हो रही है जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं रिलाक्सेशन और हलकापन आपकी मास पेशियों में फैल रहा है और सांस छोड़ते हुए दर्द, चिंता और तनाव बाहर निकल रहा है अब आप चहरे में हलका महसूस कर रहे हैं रिलाक्स्ट महसूस कर रहे हैं लंबी कहरी सांस भर कर धीरे से छोड़ते हुए अब आप अपना ध्यान नमबर तीन गर्दन की मास पेशियों पर केंद्रित करें अगर आपकी गर्दन भारी है मास पेशियों में तनाव है इस भार को धीरे धीरे पिस्तर पर डाल दें तनाव और भार को धीरे धीरे पानी की तरहां बाहर पहता हुआ महसूस करें ये मास पेशियों हलकी और धीली हो रही है जैसे जैसे आप सांस ले रही है रिलाक्सेशन और हलकापन आपकी मास पेशियों में फैल रहा है और सांस छोड़ते हुए सारा दर्द चिंता और तनाव बाहर निकल रहा है अब आप गर्दन में हलका महसूस कर रहे हैं रिलाक्स्ट महसूस कर रहे हैं लंबी गहरी सांस भरकर धीरे से छोड़ते हुए अब आप अपना ध्यान नमबर चार कंधों की मास पेशियों पर केंद्रित करें अगर आपके कंधे भारी हैं मास पेशियों में तनाव है इस भार को थीरे धीरे बिस्तर पर डाल दें तनाव और भार को धीरे धीरे पानी की तरह बाहर बेहता हुआ महसूस करें यह मास पेशियों हल्की और धीली हो रही है जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं रिलाक्सेशन और हलकापन इन मास पेशियों में फैल रहा है सांस छोड़ते हुए सारा दर्थ, चिंता और तनाव बाहर निकल रहा है अब आपके कंधे हल्का महसूस कर रहे हैं रिलाक्स्ट महसूस कर रहे हैं लंबी कहरी सांस भर कर धीरे से छोड़ते हुए अब आप अपना ध्यान नमबर पांच बाजूएं और हाथों की मास पेशियों पर केंद्रित करें अगर आपके बाजूएं और हाथ भारी हैं मास पेशियों में तनाव है इस भार को धीरे धीरे बिस्तर पर डाल दें तनाव और भार को धीरे धीरे पानी की तरहां बाहर बहता हुआ महसूस करें यह मास पेशियों हलकी और ठीली हो रहे हैं जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं रिलाक्सेशन और हलकापन इन मास पेशियों में फैल रहा है और सांस छोड़ते हुए दर्द, चिंता और तनाव बाहर निकल रहा है अब आपकी बाजूई और हात हलका महसूस कर रहे हैं रिलाक्स्ट महसूस कर रहे हैं लंबी कहरी सांस धीरे से छोड़ते हुए अब आप अपना ध्यान नमबर छे छाती और पेट की मास पेशियों पर केंद्रित करें यह मास पेशियां हलकी और धीली हो रहे हैं जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं रिलाक्सेशन और हलकापन आपके फेफडों में फैल रहा है और सांस छोड़ते हुए सारा दर्द, चिन्ता और तनाव पाहर निकल रहा है अब आप छाती और पेट में हलका महसूस कर रहे हैं रिलाक्स्ट महसूस कर रहे हैं लंबी गहरी सांस भर कर धीरे से छोड़ते हुए अबाप अपना ध्यान नंबर साथ कमर की मास पेशियों पर केंद्रित करें उप्री, मध्य और निचले सभी हिस्सों पर अगर आपकी कमर में भार है मास पेशियों में तनाव है इस भार को धीरे धीरे बिस्तर पर टाल दें तनाव और भार को धीरे धीरे पानी की तरह बाहर बहता हुआ महसूस करें यह मास पेशियों हलकी और ठीली हो रहे हैं जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं रिलाक्सेशन और हलकापन मास पेशियों में फैल रहा हैं और सांस छोड़ते हुए दर्द चिंता और तनाव बाहर निकल रहा है अब आप कमर में हलका महसूस कर रहे हैं रिलाक्स्ट महसूस कर रहे हैं लंबी गहरी सांस भर कर धीरे से छोड़ते हुए अब आप अपना ध्यान नमबर आठ कूल है और जांगों की मास पेशियों पर केंद्रित करें अगर आपके कूल है और जांगे भारी हैं मास पेशियों में तनाव है इस भार को धीरे धीरे बिस्तर पर डाल दें तनाव और भार को धीरे धीरे पानी की तरह बाहर बहता हुआ महसूस करें यह मास पेशियों हलकी और धीली हो रही है जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं रिलाक्सेशन और हलकापन इन मास पेशियों में फैल रहा है और सांस छोड़ते हुए दर्द, चिंता और तनाव बाहर निकल रहा है अब आप कूल है और जांगों में हलका महसूस कर रहे हैं रिलाक्स्ट महसूस कर रहे हैं लंबी गहरी सांस भर कर थीरे से छोड़ते हुए अब आप अपना ध्यान नमबर नौ घुटने वैं टांगों की मास पेशियों पर केंद्रित करें अगर आपके घुटने वैं टांगे भारी हैं मास पेशियों में तनाव है धीरे धीरे इस भार को बिस्तर पर टाल दें तनाव और भार को धीरे धीरे पानी की तरह बाहर बहता हुआ महसूस करें यह मास पेशियों हलकी और धीली हो रही है जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं रिलाक्सेशन और हलकापन इन मास पेशियों में फैल रहा है और सांस छोड़ते हुए दर्द, चिंता और तनाव बाहर निकल रहा है अब आपके घुटने और टांगे हलका महसूस कर रहे है रिलाक्स्ट महसूस कर रहे है लंबी गहरी सांस भरकर धीरे से छोड़ते हुए अब आप अपना ध्यान नमबर दस पैरू की मास्पेशियों पर केंद्रित करें अगर इन मास्पेशियों में भार है तनाव है इस भार को धीरे धीरे बिस्तर पर डाल दें तनाव और भार को धीरे धीरे पानी की तरह बाहर बहता हुआ महसूस करें यह मास्पेशियों धीली और हलकी हो रही है जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं रिलाक्सेशन और हलकापन इन मास्पेशियों में फैल रहा है और सांस छोड़ते हुए दर्द, चिन्ता और तनाव बाहर निकल रहा है अब आप पैरों में हलका महसूस कर रहे हैं रिलाक्स महसूस कर रहे हैं अब हम शरीर के प्रतेख हिस्से की अवस्था को चेक करेंगे यदि आपको किसी भी हिस्से में तनाव या भारीपन महसूस हो रहा हो तो आप हाथ उठाकर इशारे से हमें बताएं हम दुबारा उस हिस्से को रिलाक्स करने में आपकी मदद करेंगे नमबर एक माथा और सिर नमबर दो चहरा नमबर तीन गर्दन नमबर चार कंधे नमबर पांच बाजवें और हाथ नमबर चह चाती और पेट नमबर साथ कमर नमबर आठ कूल है और चांग है नमबर नौ टांगी वेखुटने लंबी गहरी सांस भरकर थीरे से छोड़ते हुए अब आप अपना ध्यान नमबर नौ घुटने वें टांगों की मासपेशियों पर केंद्रित करें अगर आपके घुटने वें टांगे भारी हैं मासपेशियों में तनाव है धीरे धीरे इस भार को बिस्तर पर टाल दें तनाव और भार को धीरे धीरे पानी की तरह बाहर बहता हुआ महसूस करें यह मासपेशियों हलकी और धीली हो रही है जैसे जैसे आप सांस ले रहे हैं रिलाक्सेशन और हलकापन इन मासपेशियों में फैल रहा है और सांस छोड़ते हुए दर्द, चिंता और तनाव बाहर निकल रहा है अब आपके घुटने और टांगे हलका महसूस कर रहे हैं रिलाक्स्ट महसूस कर रहे हैं नमबर दस आपके पैरों के मासपेशियों अब आपका पूरा शरीर सिर से लेकर पाउं तक पूरी तरहां रिलाक्स्ट है मन शांत अवस्था में है लंबी गहरी सांस भर कर धीरे से छोड़ते हुए इस आराम दायक अवस्था को महसूस करें यदि आप चाहें अपने मन की आँखों से कोई मन पसंद द्रिश्य जैसे बाग या बगीचा नदी का किनारा आदी की कलपना कर सकते हैं या इश्वर का ध्यान कर सकते हैं कुछ क्षन इसी तरह लेट कर इस आराम दायक और शांत अवस्था को अनुभव करें को महसूस करें अपनी आँखें धीरे धीरे खोलने यदि आप चाहें अपने शरीर को स्ट्रेच कर सकते हैं या हिलाड उला सकते हैं धीरे से करवट लेते हुए पिस्तर से उठें अब आप अपने मन और शरीर दोनों में शांती अनुभव कर रहे हैं याद रखें के आपको कितना अच्छा महसूस हुआ और यह क्रिया नियमेत रूप से अभ्यास करें झाल आपको कितना अपको कुछा याद आपको कितना अव्यास पर यह क्रिया हैं